हलो दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक्स्टेंशन बोर्ड का कनेक्शन बताऊँगा इस वीडियो में मैं एक सिंगल सॉकेट लूँगा और एक स्विच लूँगा और मैं एक्स्टेंशन बोर्ड बनाऊँगा इसके लिए मेरेको मैट्रियर रिक्वाइड होगा सुइच बोर्ड वन सुइच वन फाइपिंश सॉकेट वायर एक स्कूरू और एक स्कूरूडर यह आप बनाना सीख गये कनेक्शन सीख गये तो आप एक्स्टेंड करके आप कहीं पे भी इस एक्स्टेंशन बोर्ड को ले जा सकते हो और चार्ज कर सकते हो फोन या कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी मेरे चार्जर वायर छोटा है यह सब की आप डारेक्ट जहां पर आपको जरूरत है वहां पर एक्स्टेंशन बोर्ड लेके जा सकते हो तो चलो मैं इसका कनेक्शन बता देता हूं मैं कन को लगता है सबसे इजी इसी का कनेक्शन रहर तो मैं पहले एक स्वीच बना लेता हूं यह मेरा स्वीच हो गया आप कहीं पर भी extend करना चाहती हो तो फिर से यहाँ पर लगा सकते हो इसलिए मैं हाइट पिन सॉकेट कर इसकते हूँ आप यहाँ पर तू पिं सॉकेट भी यूज कर सकते हो अब मैं indicate कर देता हूँ ये मेरा earth wire रहा ये nut ¬ ये face कर दिया अब मैं इसका connection कर दिएगा पहले मैं face का connection कर जिता हूँ तो as usual face switch के दूसरे terminal से face में जाएगा ये connect कर दिया मैं और फिर ये switch से ही दूसरे terminal से मेरा supply में जाएगा आप ये wire जितना लंबा ले सकते हो जितना आप extend करना चाहते हो wire को जितना लंबा रखना चाहते हो उतना आप ले सकते हो ये मेरा phase हो गया अब मैं neutral का connection कर देता हूँ neutral के लिए मैं green pen ले लेता हूँ मैं इससे indicate कर देता हूँ ये मेरा neutral point है मैं neutral को ये मैं neutral से connect कर दिया अब मेरा earth wire बचा हुआ है अर्थ के लिए मैं black ले लेता हूँ और black connect कर देता हूँ ये मेरा earth हो गया मेरे को यहाँ पे three pin फ्लक की need होगी यहाँ पे मैं three pins फ्लक लगा दूँगा और ये मेरा board लगा दूँगा बाकी मेरा connection कंप्लीट हो गया नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका practical बताऊंगा फिर extension board का connection बताऊंगा बट उसमें धेर सारा socket होगा एक switch होगा एक indicator होगा फिर ऐसे ही आप जोड़े रहो मेरे channel में thank you for watching my video